जो न्यायाधीश की कुर्सी पे बैठा है और जैसे जुडिशियल सिस्टम का हम सब लोग सम्मान करते हैं, तो उस पे इस तरह की टिप्पणी करना मैं नहीं समझता कि इस समय उचित है। चर्चा चल रही है इन बातों की जो आप कह रहे हैं। <clears throat> बाकी रोज अजूबे हो रहे हैं और जैसा शीतल जी ने कहा कि कुएं में भांग घुली पड़ी है और हर तरफ वो कहते हैं ना कि वीराने गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफी है, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। तो चारों ओर जो हो रहा है उसका कारण जो मुझे समझ में आता है मैं आपसे शेयर करता हूं कि जब से Rahul Gandhi ने अपनी भारत जोड़ो यात्रा शुरू की सात सितंबर दो हज़ार बाईस, Rahul gandhi का कद, राजनीतिक उसकी शक्ति बढ़नी शुरू हो गई। और उन्होंने कहा जी मैं तो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने चला हूं। तो नफरत के बाजार में तो सारे दुकानदार नफरत ही हैं, वो क्यों चाहेंगे कि एक मोहब्बत की दुकान उनके बाजार में आके खुल जाए। खैर, जिस तरह से लोगों से मिले जुले, गरीब आदमियों को गले लगाया, जिसको कहते हैं गरीब बुढ़िया के साथ हाथ पकड़ के चले, छोटे छोटे गरीब मजदूर के बच्चों को गोदी में उठा के चले, तो जो करोड़ों रुपया खर्च करके उनकी छवि एक पप्पू की बना दी गई थी, वो छवि खत्म हो गई। किसानों के लिए बोले, मजदूरों के लिए बोले, और फिर रायपुर में जो सामाजिक न्याय के लिए कांग्रेस ने जो प्रस्ताव पास किए और अब कोलार में जो उन्होंने भाषण दिया है वो गेम चेंजर है। अब Rahul gandhi वो Rahul gandhi नहीं है जिनको बहुत, जिसको कहते हैं कि ढीलेपन में बीजेपी ले लेती थी। Rahul gandhi के साथ अब करोड़ों इस देश के लोगों की भावनाएं जुड़ चुकी हैं, किसानों की, मजदूरों की, जो सेकुलरिज्म में फिरका परस्ती के खिलाफ लोग हैं उनकी भावनाएं जुड़ चुकी हैं, और वो लोग जो सामाजिक न्याय में विश्वास करते हैं। आप बात कीजिए वो लोग जो कल को आ, सामाजिक न्याय की बात करते थे लेकिन Rahul gandhi को इतना सीरियसली नहीं लेते थे, वो आज Rahul gandhi के साथ मजबूती से खड़े हैं। तो आज का जो Rahul gandhi है उससे इस तरह से जिस तरह से टैकल किया जा रहा है या जो राजनीतिक चालें उनके साथ चली जा रही हैं वो बहुत महंगी पड़ेगी। अब लोगों की सहानुभूति Rahul gandhi के साथ, करोड़ों लोगों की सहानुभूति जुड़ चुकी है। तो ये जो कुछ भी हो रहा है इसको जिसको कहते हैं ना विनाश काले विपरीत बुद्धि, जो भी रणनीति बना रहे हैं Rahul gandhi के खिलाफ, और कई बार क्या होता है कि एक व्यक्ति जो होता है वो खुले में होता है, वो इतना खतरनाक नहीं होता, वो जेल में जाने के बाद बहुत, जिसको कहते हैं कि उसकी ताकत बढ़ जाती है, उसकी अपील बढ़ जाती है, और वो जो इमोशनल अपील Rahul gandhi की है, आज सुबह की जैसे शहर में चर्चाएं होती हैं, शाम के लोग पार्क में आते हैं आजकल, तो जो चर्चा है वो लोग जो कट्टर समर्थक होते थे मोदी जी के और लड़ने को आ जाते थे, वो भी कह रहे भाई ये हो तो गलत रहा है, देखो इस हद तक नहीं जाना चाहिए।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म। हाँ।
तो हमारे देश का जो मानस है पिछले सत्तर पचहत्तर साल में जो लोकतंत्र का बन चुका है, वो कहीं ना कहीं आम आदमी इन चीजों को पसंद नहीं करता, और ये जो कुछ हो रहा है उसके बड़े दूरगामी परिणाम होंगे।
हम्म।
रही जहां तक ओ बी सी की बात, ओ बी सी का अपमान हो गया क्योंकि नीरव मोदी और क्या है वो ललित मोदी।
हम्म।
अच्छा, पहली बात तो वो लोग ओ बी सी है ही नहीं, पहली बात तो ये है।
हम्म।
शिवम जी ठीक है, मैं भी यही बात कहता था और अब भी कहता हूं कि विधानसभा चुनाव लोकसभा चुनाव अलग होते हैं। जैसे आपने दो हज़ार उन्नीस से पहले देखा राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ कांग्रेस जीत गई, लेकिन जैसे ही लोकसभा चुनाव आते हैं दस परसेंट वोट बढ़ जाता है बी जे पी का। राजस्थान में सारी लोकसभा की सीटें जीत ली। तो दोनों चुनाव अलग होते हैं, लेकिन वो ऐसा पीरियड होता है जिसमें कहते हैं कि सामने कौन, मोदी जी के सामने दो हज़ार चौदह में और तो चलिए मनमोहन सिंह आप कह सकते हैं, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में कोई लगता ही नहीं था इनके सामने कोई कैंडिडेट है।
हम्म।
और अब जिस तरह की घटनाक्रम चल रही है, सब विपक्षी दलों में एकता आ रही है, और एक नीतीश कुमार जो मुझे लगता है वो एक ऐसा नाम है जो बिल्कुल बेदाग है, समाजवादी है, ईमानदार है और बहुत जिसको प्रशासनिक अनुभव भी है और लोहियावादी है, समाजवादी है, फिरका परस्ती के खिलाफ डट के खड़ा रहता है।
हम्म।
तो एक ऐसा नेतृत्व भी सामने आ रहा है। और अब वो दो हज़ार उन्नीस वाली बात जो आप कह रहे हैं कि एक पुलवामा आया और पलट दिया, वो नहीं होगा। आपकी बात बहुत कड़ा मुकाबला होने जा रहा है। लेकिन ये बात मैं आपको कहूंगा कि ये जो चुनाव होगा दो हज़ार चौबीस का, वो कन्वेंशनल इलेक्शन नहीं होगा जैसे पहले होते रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
सारी मर्यादाएं इसमें तोड़ दी जाएंगी।
अच्छा।
जैसे वो दिनकर जी कभी कहते हैं ना कि दुर्योधन युद्ध अब ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा, फन शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा।
हम्म।
तो बहुत ही टकरावपूर्ण चुनाव होने जा रहा है, जिसकी शुरुआत जैसे अभी दुबे जी ने, मेरे अग्रज ने कही कि उसकी शुरुआत हो चुकी है और हर दिन आपको एक कोई नया टेम्परेचर मियादी बुखार की तरह देखना मिलेगा। और वो जो चीजें हम कहते थे ना ये असंभव है, ये राजनीति में नहीं होती, वो आम होंगी।
हम्म।
चुनाव बहुत ज्यादा टकराव वाला होने जा रहा है, ये मैं कहूंगा शिवम जी।
हम्म।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha।